हेलो मेरे प्यारे बच्चों, नमस्कार एवरीवन। मैं डॉक्टर प्रियंका मिश्रा, आपकी zoology faculty NEET biology Hindi podcast series में लेकर के आई हूँ मानव कार्यकी का अगला अध्याय, तंत्रिकीय नियंत्रण एवं समन्वय। ओके, आगे कुछ भी शुरू करने से पहले यार मैं एक छोटी सी बात बोलना चाहती हूँ। बहुत सारे बच्चों के मैंने कमेंट्स देखे, बहुत सारों में से कुछ बच्चे ऐसे थे जिन्होंने लिखा कि मैम आप प्लीज़ डायग्राम भी लेकर के आया करो, या किसी ने लिखा था कि मैम आप प्लीज़ थोड़ा लिख करके बता दो, शॉर्टकट बता दो जिससे कि हमें याद हो। तो भाई मैं बस इतना बताना चाहती हूँ बेटा, podcast का मतलब वो सब नहीं होता है। podcast का मतलब ये नहीं होता है कि हम चित्र लेकर के आए फिर तुम्हें समझाएं। भाई वो तो वन शॉट में करा ही जाए ना, एक ही लेक्चर में तुम्हें डायग्राम के बेसिस पे, तुम्हें शॉर्ट नोट्स के बेसिस पे सब कुछ तुम्हें लिख लिख करके समझा ही रहे हैं ना। अगर podcast में भी वही होगा तो बेटा फिर वन शॉट और इसमें डिफरेंस क्या हुआ? podcast का मतलब होता है लिरिक्स की तरह बस चीज़ों को सुनते जाना, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं बेटा तंत्रिकीय नियंत्रण एवं समन्वय, NEURAL CONTROL AND COORDINATION। और जैसा कि बच्चे जानते हैं कि किसी भी चैप्टर को शुरू करने से पहले उसका वेटेज जाना जरूरी है, जो कि मैं लगभग आपको बताती भी हूँ। तो इस चैप्टर से बेटा आपके neet में कभी एक, कभी दो, तो एक साल ऐसा भी था, दो साल जब यहाँ से एक भी क्वेश्चन नहीं आया, ठीक है, लेकिन छोड़ तो सकते नहीं है। चलिए तो जल्दी से ईयरफोन्स लगाइए, आंखों को बंद करिए और मेरे लिरिक्स पर ध्यान दीजिए। शुरू करते हैं परिचय भाग से। तो तंत्रिकीय नियंत्रण एवं समन्वय में हम सबसे पहले बात करेंगे तंत्रिका ऊतक की। और तंत्रिका ऊतक की जो बेसिक इकाई है, जो सबसे छोटी इकाई है, संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है, उसको बेटा हम बोलते हैं न्यूरॉन, ठीक है। अब इस तंत्रिका ऊतक में न्यूरॉन के अलावा कुछ सहायक कोशिकाएं भी आती हैं, जिनको हम सहायक कोशिका या न्यूरोग्लियल कोशिकाएं बोलते हैं। और न्यूरॉन की संरचना पर हम पहले ध्यान देते हैं। न्यूरॉन में बेटा क्या होता है, न्यूरॉन एक आ, सबसे पहले तो आपके शरीर की सबसे लंबी कोशिकाएं हैं, ठीक है। न्यूरॉन जो होते हैं बेटा, इनमें एक कोशिका काय भाग होता है, ठीक है, सेल बॉडी जिसको हम बोलते हैं। इसके अलावा इस कोशिका काय से कुछ प्रवर्ध निकलते हैं, कुछ एक्सटेंशंस निकलते हैं जिनको हम न्यूराइट्स बोलते हैं। अब ये न्यूराइट्स दो तरीके के हो सकते हैं, एक हो सकते हैं आपके तंत्रिका अक्ष एक्सॉन, दूसरा हो सकता है आपका द्रुमाक्ष जिसको हम डेंड्राइट्स बोलते हैं। हमने ऐसा देखा कि ये जो बेटा न्यूरॉन होता है, इसकी कोशिका काय में बीच में होता है एक केंद्रक, उस केंद्रक के चारों तरफ, केंद्रक को हम कैरियो बोलते हैं, तो केंद्रक के चारों तरफ वाली भाग को हम बेटा पेरी कैरियन बोलते हैं। पेरी मतलब चारों तरफ, कैरियो मतलब न्यूक्लियस, तो केंद्रक के चारों तरफ जो भाग होता है उसको हम पेरी कैरियन बोलते हैं। इसी न्यूरॉन के केंद्रक मतलब आपके कोशिका काय और द्रुमाक्ष में बेटा कुछ निसिल काय, कुछ कण उपस्थित होते हैं जिनको हम निसिल बॉडीज या निसिल कण बोलते हैं। neet में यहाँ से आ चुका क्वेश्चन है। सबसे पहली बात कि निसिल काय होते कहाँ हैं, तो निसिल काय बेटा केवल कोशिका काय और द्रुमाक्ष में होते हैं, तंत्रिकाक्ष मतलब कि एक्सॉन में नहीं होते हैं। दूसरी चीज, ये बने किससे होते हैं, तो ये बेटा आपके R E R, rough endoplasmic reticulum और राइबोसोम्स के बने हुए होते हैं, ठीक है। इनका काम क्या होता है बेटा, क्योंकि बेटा राइबोसोम्स के बने हैं तो मतलब प्रोटीन का संश्लेषण कर रहे हैं, ठीक है। तो आर ई आर और राइबोसोम्स के बने हुए हैं, ये आपके neet में पूछा जा चुका प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं, इसके तंत्रिकाक्ष की अगर हम बात करें तो तंत्रिकाक्ष जो होता है एक लंबा सा प्रवर्ध होता है जो कि जहां पर खत्म होता है उसको हम तंत्रिकाक्ष सिरे बोलते हैं, और यही तंत्रिकाक्ष सिरे की मदद से ये किसी अगले न्यूरॉन से जुड़ा हुआ होता है। इसी तंत्रिकाक्ष के ऊपर बेटा कुछ कोशिकाएं उपस्थित होती हैं जिनको हम बोलते हैं श्वान कोशिकाएं, और ये श्वान कोशिकाएं बेटा माइलिन आच्छद का निर्माण करती हैं। सभी न्यूरॉन में माइलिन आच्छद नहीं होते, लेकिन सभी न्यूरॉन में श्वान कोशिकाएं या फिर ओलिगोडेंड्राइट्स जरूर होते हैं, ठीक है। इन श्वान कोशिकाओं का काम होता है बेटा माइलिन आच्छद का निर्माण करना। अब माइलिन आच्छद क्या है बेटा, तो माइलिन आच्छद आपका फॉस्फोलिपिड का बना हुआ या स्फिंगोलिपिड, एक तरीके से वसा का व्युत्पन्न है, वसा का ही डिराइव्ड भाग है, ठीक है, स्फिंगोलिपिड जिसको हम बोलते हैं। तो ये माइलिन आच्छद आपका वसा है, वसा का व्युत्पन्न है, और ये बेटा जहां जहां माइलिन आच्छद उपस्थित होते हैं तंत्रिकाक्ष के ऊपर, वहां से करंट पास नहीं होता, या ये कह दो कि नर्व इंपल्स पास नहीं होता, तंत्रिका के अंदर जो आवेग बनता है वो पास नहीं होता। और वो भाग जहां पर माइलिन आच्छद के बीच में, जहां पर माइलिन आच्छद नहीं होता तंत्रिकाक्ष उस भाग को हम बेटा रैनवियर के नोड बोलते हैं। तो माइलिन आच्छादित न्यूरॉन में जो आवेग होता है वो बहुत जल्दी जल्दी चलता है, कूद कूद के चलता है नोड ऑफ रैनवियर से नोड ऑफ रैनवियर, क्योंकि माइलिन आच्छद वाली जगह पे आवेग नहीं जाएगा तो वो कूद कूद के जाएगा रैनवियर के नोड से रैनवियर के नोड, और इस वजह से माइलिन आच्छादित न्यूरॉन में आवेगों का संचरण थोड़ा तीव्र गति से होता है, ठीक है। तो यहाँ से हमने एक चीज समझ ली कि न्यूरॉन दो तरीके के होते हैं, तंत्रिकाक्ष के ऊपर माइलिन आच्छद की उपस्थिति के आधार पर माइलिन आच्छादित और माइलिन अनाच्छादित, दोनों में हमने अंतर देख लिया। अब हम देखते हैं सहायक कोशिकाएं। तो सहायक कोशिकाओं में बेटा कई सारी कोशिकाएं आती हैं जो कि आपके कुल तंत्रिका ऊतक का 50% से ज़्यादा भाग बनाती हैं, जिसमें पहले आती हैं आपकी एस्ट्रोसाइट्स जो कि ब्लड ब्रेन बैरियर का काम करती हैं, ये न्यूरॉन के रिपेयरिंग में हेल्प करती हैं। दूसरी हो गई बेटा आपकी श्वान सेल्स। श्वान सेल्स मैंने क्या बोला, आपके माइलिन आच्छद का निर्माण करती हैं, लेकिन ये बेटा आपके परिधीय तंत्रिका तंत्र के न्यूरॉन में पाए जाते हैं श्वान सेल्स। वहीं केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के न्यूरॉन में बेटा ओलिगोडेंड्रोसाइट्स पाए जाते हैं जो कि श्वान माइलिन आच्छद का निर्माण करते हैं, ठीक है। चाहे माइलिन आच्छादित न्यूरॉन हो या ना हो, श्वान सेल्स दोनों में ही उपस्थित होंगे, ठीक है। बस माइलिन अनाच्छादित में वो श्वान सेल्स माइलिन आच्छद का निर्माण नहीं करेंगे, ठीक है। चौथे हो गए बेटा आपके माइक्रोग्लियल कोशिकाएं। माइक्रोग्लियल कोशिकाएं एक तरीके से आपके तंत्रिका ऊतक की महाभक्षाणु कोशिकाएं होती हैं। और पांचवी हो गई आपकी एपेंडाइमल कोशिकाएं, इनको आप छोड़ सकते हो। आगे बढ़ते हैं बेटा, न्यूरॉन कई सारे प्रकार के होते हैं ध्रुवों की संख्या के आधार पर। neet में आ चुका क्वेश्चन है। अब ध्रुवों की संख्या क्या है बेटा? ध्रुवों की संख्या मतलब कोशिका काय से कितने प्रवर्ध निकले हैं। अगर कोशिका काय से कोई प्रवर्ध नहीं निकला तो बेटा उसको हम अध्रुवीय न्यूरॉन बोलते हैं, जो कि आपके हाइड्रा, जिसमें सबसे अल्प विकसित या सबसे पुराने तरीके का तंत्रिका तंत्र पाया जाता था, हाइड्रा में बेटा आपका पाया जाता है अध्रुवीय न्यूरॉन, जिसमें केवल कोशिका काय है, ना द्रुमाक्ष है ना तंत्रिकाक्ष है। दूसरे आते हैं आपके कूट एक ध्रुवीय न्यूरॉन। कूट मतलब इनमें एक ध्रुव है, लेकिन वो एक ध्रुव वास्तव में क्या है नहीं पता, वो ध्रुमाक्ष है तंत्रिकाक्ष है नहीं पता। क्यों नहीं पता? क्योंकि वो कोशिका का ऐसे तो एक ध्रुव बाहर निकलता है, एक प्रवर्ध बाहर निकलता है, लेकिन आगे आकर के वो दो दिशाओं में फैल जाता है, तो हम नहीं कह सकते ये तंत्रिकाक्ष है ध्रुमाक्ष, इसलिए हम इसको कूट एक ध्रुवीय बोलते हैं। और ये बेटा आप ही के स्पाइनल कॉर्ड यानी कि मेरु रज्जु के डोर्सल रूट गैंग्लियन, डोर्सल इस पृष्ठ मूल जो गुच्छ होता है वहां पर देखने को मिलता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, फिर आता है आपका एक ध्रुवीय न्यूरॉन। एक ध्रुवीय न्यूरॉन मतलब जिसके कोशिका काय से एक प्रवर्ध निकला है वो एक ध्रुव हुआ, ठीक है, और वो एक प्रवर्ध होता है बेटा आपका तंत्रिकाक्ष। और ये एक ध्रुवीय न्यूरॉन आपकी भ्रूणीय अवस्था में देखने को मिलते हैं। यही एक ध्रुवीय न्यूरॉन बाद में द्विध्रुवीय और बहुध्रुवीय का निर्माण करते हैं या उनमें रूपांतरित होते हैं। फिर आते हैं आपके द्विध्रुवीय न्यूरॉन जिनमें दो ध्रुव होते हैं, एक तंत्रिकाक्ष एक ध्रुमाक्ष। और ये बेटा आपको आपके संवेदी अंगों में देखने को मिलते हैं, स्पेशली आपके नेत्र के रेटिना में देखने को मिलते हैं द्विध्रुवीय या बाइपोलर न्यूरॉन्स। फिर आते हैं आपके बहुध्रुवीय या मल्टीपोलर न्यूरॉन्स, जिनमें कई सारे ध्रुमाक्ष लेकिन केवल एक तंत्रिकाक्ष होता है। तंत्रिकाक्ष या तो नहीं होगा, होगा तो केवल एक। ध्रुमाक्ष या तो नहीं होंगे, एक हो सकता है, दो हो सकता है, कई सारे हो सकते हैं। तो बहुध्रुवीय न्यूरॉन में कई सारे ध्रुमाक्ष और एक तंत्रिकाक्ष पाया जाता है। और ये बेटा सबसे ज्यादा होते हैं आपके आ, मस्तिष्क के आ, प्रमस्तिष्क अर्धगोलार्ध में या प्रमस्तिष्क कॉर्टेक्स में, वलकुटीय भाग में। ठीक है, ये संख्या में सबसे ज्यादा होते हैं। ठीक है, यहाँ हो गया बेटा आपके तंत्रिका के प्रकार, हमने अलग जो सहायक कोशिकाएं हैं वो भी देख ली। अब हम ये देखते हैं कि किसी भी तंत्रिकाक्ष में किस तरीके से आवेग का संचरण, आवेग निर्माण होता है, आवेग बनता कैसे है, बनने के बाद बेटा वो आगे की तरफ चलता कैसे है, और उसके बाद वो एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक कैसे जाता है। तो आवेगों की उत्पत्ति और उसका संचरण समझते हैं। तो सबसे पहले बेटा आवेग की उत्पत्ति को समझने के लिए इमेजिन करिए कि जो तंत्रिकाक्ष है वो तंत्रिकाक्ष अंदर की तरफ से बेटा निगेटिवली चार्ज है, यानी कि ऋणात्मक आवेशित है। बाहर की तरफ बेटा ये तंत्रिकाक्ष की जो झिल्ली है जिसको हम एक्सोलेमा बोलते हैं, तो ये तंत्रिकाक्ष झिल्ली अंदर की तरफ ऋणात्मक आवेशित एवं बाहर की तरफ धनात्मक आवेशित पॉजिटिवली चार्ज है। ये ऋणात्मक आवेशित अंदर की तरफ क्यों होती है बेटा? क्योंकि अंदर की तरफ निगेटिवली चार्ज प्रोटीन्स की संख्या बहुत ज्यादा होती है, बाहर की तरफ सोडियम आयन की संख्या बहुत ज्यादा होती है, इसीलिए तंत्रिकाक्ष झिल्ली बाहर की तरफ धनात्मक आवेशित होती है।
इसके अलावा मैंने क्या बोला, बाहर सोडियम बहुत ज़्यादा है, अंदर निगेटिवली चार्ज प्रोटीन्स बहुत ज़्यादा हैं। इसका ये मतलब नहीं है कि यहाँ पर बाकी दूसरे दूसरे आयंस नहीं है, अंदर पोटेशियम आयन बहुत ज़्यादा है, अंदर सोडियम भी है थोड़ा बहुत, बाहर भी आपका निगेटिवली चार्ज प्रोटीन्स और पोटेशियम है, लेकिन सोडियम बाहर सबसे ज़्यादा है, अंदर निगेटिवली चार्ज प्रोटीन सबसे ज़्यादा है। एक तो ये कारण हो गया जिसकी वजह से ये अंदर की तरफ ऋणात्मक और बाहर की तरफ धनात्मक आवेशित होती हैं। साथ ही साथ बेटा जब ये तंत्रिका झिल्ली विश्राम अवस्था में होती है, जिसको हम बोलते हैं ध्रुवीय अवस्था, ध्रुवीय अवस्था में बेटा जब ये होती है उस समय पर ये तंत्रिका झिल्ली पोटेशियम आयन के लिए अधिक पारगम्य होती है सोडियम आयन की तुलना में। ऐसा मैंने आपको क्लास में बताया था और इसका मैंने आपको कारण भी बताया था कि यहाँ पे लीकी चैनल्स जो होते हैं वो पोटेशियम आयन के कई ज़्यादा होते हैं सोडियम की तुलना में, ठीक है। तो ये जो बेटा तंत्रिका झिल्ली है ये अंदर की तरफ ऋणात्मक आवेशित, बाहर की तरफ धनात्मक आवेशित, और विश्राम अवस्था में जिसको हम ध्रुवीय अवस्था बोलते हैं, ध्रुवीय अवस्था में बेटा ये तंत्रिका झिल्ली पोटेशियम आयन के लिए कई ज़्यादा पारगम्य होती है सोडियम आयन की तुलना में। साथ ही साथ इसी आ, समय पर इस तंत्रिका झिल्ली का एक मेम्ब्रेन पोटेंशियल होता है जिसको हम इसका रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल या आरएमपी बोलते हैं, और इस आरएमपी को मेंटेन करने के लिए यहाँ पर सोडियम पोटेशियम पंप भी चल रहा होता है। और ये इंपॉर्टेंट है, neet में आ चुका क्वेश्चन है कि सोडियम पोटेशियम पंप होता क्या है। तो सोडियम पोटेशियम पंप, पंप का मतलब यहाँ पर सक्रिय ट्रांसपोर्ट हो रहा है आयंस का। सक्रिय ट्रांसपोर्ट मतलब एटीपी की उपस्थिति, एटीपी की जरूरत लग रही है, एटीपी मतलब एनर्जी लग रही है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ सोडियम पोटेशियम पंप का कि एक एटीपी का इस्तेमाल करके हम तीन सोडियम आयन को बाहर भेज रहे हैं तंत्रिका तंत्रिकाक्ष प्लाज्मा से, बदले में हम बाहर से दो पोटेशियम आयन को अंदर लेकर आ रहे हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, neet में आ चुका है कि एक एटीपी का इस्तेमाल करके हम तीन सोडियम आयन को अंदर से बाहर भेज रहे हैं, बदले में दो पोटेशियम आयन को बाहर से अंदर ला रहे हैं। ये है आपका सोडियम पोटेशियम पंप, जिसकी वजह से भी इस तंत्रिका झिल्ली का जो विश्राम विभव है, विश्राम क्रिया विभव वो बना हुआ या विश्राम कला विभव वो बना हुआ है, ठीक है, जो कि लगभग माइनस सेवेंटी होता है। और ये सब आपके neet में नहीं आएगा क्योंकि एनसीईआरटी में नहीं है, माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट, ठीक है। ये हो गई ध्रुवीय अवस्था, विश्राम अवस्था। अब क्या होता है, जैसे ही बाहर से कोई स्टिमुलस आता है, कोई उद्दीपन आता है, उस स्टिमुलस के आते ही सबसे पहले क्या होता है, ये विध्रुवण अवस्था में जाता है। अब क्वेश्चन ये आता है कि विध्रुवण अवस्था में कब जाता है, तो जैसे ही बेटा बाहर से कोई उद्दीपन आता है, ये जो आपके तंत्रिकाक्ष झिल्ली है इसके ऊपर कुछ वोल्टेज गेटेड चैनल्स उपस्थित होते हैं, ऐसे दरवाजे जो कि एक पर्टिकुलर वोल्टेज पर खुलते हैं, ठीक है। बाहर से उद्दीपन आते ही ये जो मूवमेंट हो रहा था जिसकी वजह से आरएमपी अपना माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट था, वो प्लस टेन होता है, मतलब माइनस सिक्सटी मिली वोल्ट आता है। और जैसे ही ये membrane potential minus sixty milli volt आता है, यहाँ पर उपस्थित voltage gated sodium ion channels खुल जाते हैं।
जिसकी वजह से सोडियम आयन अपने अधिक सांद्रता से कम सांद्रता मतलब बाहर से अंदर की तरफ गति करते हैं और एक साथ बहुत सारे सोडियम आयंस बाहर से अंदर की तरफ गति करते हैं, जिसकी वजह से अंदर पॉजिटिव चार्ज की मात्रा बढ़ जाती है और अंदर की तरफ बेटा तंत्रिका झिल्ली पॉजिटिव यानी धनात्मक आवेशित और बाहर ऋणात्मक आवेशित हो जाती है। इस अवस्था को बेटा हम बोलते हैं विध्रुवण अवस्था या डीपोलराइजेशन स्टेट। आ चुका क्वेश्चन है, ठीक है। तो लास्ट में बता, मतलब यही जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है भी वही बता रही हूँ बेटा, ठीक है ना। तो सबसे पहले जो आया हुआ क्वेश्चन है वो ये कि विश्राम झिल्ली जो होती है वो किसके लिए पारगम्य होती है? पोटेशियम के लिए अधिक पारगम्य होती है सोडियम आयन की तुलना में, ठीक है। दूसरा, इसको मेंटेन कौन कर रहा है? तो एक तो पोटेशियम आयन बाहर जा रहे हैं वो मेंटेन कर रहे हैं, और दूसरा बेटा यहाँ पे सोडियम पोटेशियम पंप मेंटेन कर रहा है, जिसमें एक एटीपी की उपस्थिति से या एक एटीपी के उपयोग से तीन सोडियम आयन को बाहर निकाला जा रहा है, बदले में दो पोटेशियम आयन अंदर लिए जा रहे हैं। तीसरा, विध्रुवण अवस्था किसकी वजह से आती है? तो विध्रुवण अवस्था बहुत जल्दी जो सोडियम आयन अंदर बहुत सारे मूव करते हैं, जिसकी उसकी वजह से अंदर की तरफ ये पॉजिटिवली चार्ज हो जाता है, बाहर निगेटिव हो जाता है, इसकी वजह से बेटा विध्रुवण अवस्था आती है। तीसरा, अब क्या होता है, जब बेटा बहुत ज़्यादा सोडियम आयन अंदर आ जाते हैं तो अंदर की तरफ धनात्मक आवेशित हो जाता है, तो ये मेम्ब्रेन पोटेंशियल माइनस सिक्सटी से बेटा ये minus fifty, minus forty, minus thirty, minus twenty होते होते ये प्लस में पहुंच जाता है, प्लस थर्टी प्लस फोर्टी तक पहुंच जाता है। और इस पोटेंशियल पर जो सोडियम आयन चैनल्स होते हैं वो बंद हो जाते हैं, ठीक है, या यूं कह लो सोडियम आयन चैनल्स बहुत मात्र 0.5 मिली सेकेंड्स के लिए खुले रहते हैं, वो थोड़ी देर में ही बंद हो जा रहे हैं, ठीक है। लेकिन अंदर इतना सारा जो सोडियम आ गया है, इसकी वजह से बेटा प्लस थर्टी मिली वोल्ट के रेंज में इस तंत्रिका झिल्ली पर उपस्थित जो voltage gated potassium ion channels हैं वो खुल जाते हैं, जिसकी वजह से अंदर पोटेशियम की सांद्रता ज़्यादा होने की वजह से पोटेशियम अंदर से बाहर की तरफ गति करते हैं, ठीक है। और अंदर से बाहर की तरफ जैसे ही पोटेशियम गति करते हैं तो अंदर की तरफ फिर से पॉजिटिवली चार्ज आयन कम होते जाते हैं, जिसकी वजह से अंदर की तरफ तंत्रिका झिल्ली जो होती है वो वापस से ऋणात्मक आवेशित और बाहर की तरफ धनात्मक आवेशित हो जाती है, और इसको बेटा हम बोलते हैं पुनः ध्रुवण अवस्था, ठीक है। पोटेशियम आयन चैनल्स डेढ़ मिली सेकंड के लिए खुले रहते हैं, मतलब सोडियम आयन चैनल्स के समय की तुलना से तीन गुना ज़्यादा तक खुले रहते हैं, जिसकी वजह से बेटा ये ज़्यादा पोटेशियम बाहर चला जाता है और अति ध्रुवण अवस्था हाइपर पोलराइजेशन स्टेट आ जाता है। अंदर जो आरएमपी अपना माइनस सेवेंटी था वो माइनस नाइन्टी तक पहुंच जाता है, जिसको मेंटेन करने के लिए बेटा आपका वापस से सोडियम पोटेशियम पंप चलता है। और सोडियम पोटेशियम पंप क्या करता है, अंदर से तीन सोडियम को बाहर निकाल के बाहर से दो पोटेशियम को अंदर लाता है और वापस से विश्राम कला विभव को मेंटेन करता है, ठीक है। पहला क्वेश्चन neet में क्या आया है कि किसके लिए पारगम्यता होती है विश्राम अवस्था में, तो उस पोटेशियम के लिए अधिक पारगम्य है। दूसरा, सोडियम पोटेशियम पंप क्या होता है, एक एटीपी का इस्तेमाल करके तीन सोडियम बाहर, बदले में दो पोटेशियम अंदर। तीसरा, विध्रुवण अवस्था कब आती है, जब बहुत ज्यादा सोडियम आयन अंदर की तरफ मूव करते हैं तब विध्रुवण अवस्था आती है, और इसी को बेटा हम बोलते हैं एक आवेग की उत्पत्ति होना, इंपल्स का जनरेट होना, ठीक है। चौथा, आपका किसी भी तंत्रिका झिल्ली पर किस तरीके से जो आवेश है, जो चार्ज है वो बदलता है। तो पहले बेटा वो ऋणात्मक आवेशित होती है, ध्रुवण अवस्था में, विध्रुवण में वो धनात्मक आवेशित हो जाती है और पुनः ध्रुवण में फिर से ऋणात्मक आवेशित हो जाती है। ये भी आपके neet में आ चुका है। पहले ऋणात्मक, फिर धनात्मक और पुनः ऋणात्मक। ये खत्म होता है बेटा आपका आवेग की उत्पत्ति एवं संचरण। अब एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में ये आवेग कैसे जाते हैं? तो दो न्यूरॉन के बीच की संधि को बेटा हम सिनैप्स कहते हैं और एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक ये इसी सिनैप्स के थ्रू आवे, आवेग जाते हैं। अब सिनैप्स हमारे शरीर में दो तरीके के होते हैं, एक हो गए आपके रासायनिक सिनैप्स, दूसरे हो गए आपके वैद्युतीय सिनैप्स। तो केमिकल और इलेक्ट्रिकल सिनैप्स। जो रासायनिक सिनैप्स होते हैं ये आपके शरीर में बहुत ज़्यादा होते हैं, वहीं वैद्युतीय यानी कि इलेक्ट्रिकल सिनैप्स आपके शरीर में बहुत बहुत कम देखने को मिलते हैं। जहां कहीं भी बेटा ये सिनैप्स होते हैं, सिनैप्स मतलब दो न्यूरॉन के बीच की संधि। अब कहां पर इलेक्ट्रिकल और कहां पर रासायनिक या केमिकल सिनैप्स होगा कैसे पता लगेगा? अगर दो न्यूरॉन के बीच में जो दरार है, जो स्पेस है, वो बहुत थोड़ी है, बहुत थोड़ी, तो बेटा उसको हम बोलते हैं कि वहां पर दोनों न्यूरॉन के बीच में रासायनिक सिनैप्स नहीं बन पाएगा, वहां पर बनेगा आपका वैद्युतीय यानी कि इलेक्ट्रिकल सिनैप्स, ठीक है। और वहां पर एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में जो भी आवेग है वो गैप जंक्शन, अवकाश संधि के थ्रू गैप जंक्शन की तरह बिहेव करेगा और वहीं से बेटा वो आपका जो भी आ, सोडियम आयन है वो अगले में सिनैप्स में कूद जाएगा और अगले जो आपका न्यूरॉन है उसमें बेटा उसी तरीके से आवेग की उत्पत्ति और संचरण होता रहेगा, ठीक है। इसकी हमें बात नहीं करनी, हमें बात करनी है आपके रासायनिक सिनैप्स की। रासायनिक सिनैप्स को हम रासायनिक सिनैप्स इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर दो न्यूरॉन के बीच में जो दरार है, जो क्लेफ्ट है, वो बहुत बड़ा है, जिसकी वजह से बेटा एक न्यूरॉन से आवेग को दूसरे न्यूरॉन तक जाने के लिए हमें कुछ रसायनों की जरूरत पड़ती है और इन रसायनों को बेटा हम बोलते हैं तंत्रिका संचारी, मतलब न्यूरोट्रांसमीटर्स, ठीक है। अब ये तंत्रिका संचारी दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं आपके एक्साइटेटरी, दूसरे होते हैं आपके इनहिबिटरी, ठीक है। एक्साइटेटरी तंत्रिका संचारी क्या करते हैं, एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में जब मैसेज भेजेंगे तो अगले न्यूरॉन की झिल्ली में क्या करेंगे, विध्रुवण कर देंगे, क्योंकि वो विश्राम अवस्था में ध्रुवण अवस्था में है, वहां जाकर के विध्रुवण कर देंगे। विध्रुवण होगा तो बेटा वो आगे की तरफ गति करेगा आवेग, ठीक है। वहीं जो आपके संदमन करने वाले तंत्रिका संचारी यानी कि इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर्स होते हैं, ये अगले न्यूरॉन की झिल्ली में जाकर के वहां पर बेटा ये अति ध्रुवण कर देंगे, मतलब कि हाइपर पोलराइजेशन कर देंगे, जिसकी वजह से उस हाइपर पोलराइजेशन को नॉर्मलाइज करने के लिए आपका वापस से सोडियम पोटेशियम पंप चलेगा और दूसरे न्यूरॉन में कोई भी नया आवेग उत्पन्न नहीं होगा, ठीक है। अब जरा सिनैप्स की उस चित्र को हम बेटा इमेजिन करते हैं। एक न्यूरॉन, पहला न्यूरॉन जहां से आवेग आ रहा है बेटा, उस न्यूरॉन के जो झिल्ली होती है उसको हम बोलते हैं अग्र सिनैप्टिक झिल्ली। वहीं अगला न्यूरॉन जहां पर बेटा आपका आवेग जाएगा उसकी झिल्ली को हम बोलते हैं पश्च सिनैप्टिक झिल्ली। और इन दोनों सिनैप्टिक अग्र और पश्च सिनैप्टिक झिल्ली के बीच में बेटा आपके जो खाली जगह होती है उसको हम बोलते हैं सिनैप्टिक दरार, ठीक है। अग्र सिनैप्टिक झिल्ली, जहां पे बेटा अग्र सिनैप्टिक झिल्ली जो आपका आपका विसाइकल है, मतलब आपका ये जो तंत्रिका का जो सिरा है, उस तंत्रिकाक्ष का सिरा, इस तंत्रिकाक्ष के सिरे में ही जो झिल्ली है बेटा उसी को हमने अग्रसिनैप्टिक झिल्ली बोला। होता क्या है, जैसे ही आवेग आपके तंत्रिकाक्ष सिरे के पास पहुंचता है तो अब तक पीछे सोडियम आयन चैनल्स खुल रहे थे, इस सिरे में बेटा, इस झिल्ली में, अग्रसिनैप्टिक झिल्ली में voltage gated calcium ion channels खुलते हैं। जैसे ही कैल्शियम आयन चैनल्स खुलते हैं क्या करते हैं, कैल्शियम बाहर ज़्यादा है तो बाहर से अंदर की तरफ गति करेगा और अंदर बेटा जो छोटी छोटी सिनैप्टिक पुटिकाएं हैं वो आपके तंत्रिकाक्ष सिरे वाले भाग में हैं, उन सिनैप्टिक पुटिकाओं को बेटा ये अग्र सिनैप्टिक झिल्ली की तरफ धक्का देगा कैल्शियम आयन, और जैसे ही ये सिनैप्टिक पुटिकाएं अग्र सिनैप्टिक झिल्ली के पास आकर के मिलेंगी ये फट जाएंगी। इन्हीं सिनैप्टिक पुटिकाओं के अंदर तंत्रिका संचारी यानी कि न्यूरोट्रांसमीटर्स नाम के रसायन हैं, और ये जैसे ही बेटा आपकी सिनैप्टिक पुटिकाएं फटेंगी इनमें से तंत्रिका संचारी बाहर आ जाएगा सिनैप्टिक दरार में, और वहां से जाकर के बेटा ये पश्च सिनैप्टिक झिल्ली पर उपस्थित इनके विशिष्ट ग्राही से जाकर के जुड़ेंगे और वहां पर अपना काम करेंगे। अब ये निर्भर करता है कि आपका तंत्रिका संचारी कैसा है, वो एक्साइटेटरी प्रकार का है या इनहिबिटरी प्रकार का, उस तरीके से जाकर के अपनी पश्च सिनैप्टिक झिल्ली में काम करेंगे। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है। इसके बाद बेटा आपका अगला टॉपिक यहाँ पे जो शुरू होगा वो होगा आपका मानव तंत्रिका तंत्र। मानव तंत्रिका तंत्र की अगर हम बात करें तो बेटा हमारे तंत्रिका तंत्र में दो तरीके के, मतलब या हम इसको दो तरीके से विभाजित करते हैं, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र और परिधीय तंत्रिका तंत्र। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र जो आपके शरीर के केंद्र में है, जैसे कि आपका मस्तिष्क और मेरुरज्जु। परिधीय तंत्रिका तंत्र जो कि केंद्र को बाकी के भागों से जोड़ता है। और परिधीय तंत्रिका तंत्र के अंदर बेटा दो तरीके के तंत्रिका तंत्र आते हैं आपके, स्वायत्त तंत्रिका तंत्र जिसको हम बोलते हैं ऑटोनॉमिक, हाँ ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। दूसरा आता है बेटा इसमें कायिक तंत्रिका तंत्र जिसको हम बोलते हैं सोमैटिक नर्वस सिस्टम। ठीक है, ये जो आपका सोमैटिक नर्वस सिस्टम है, कायिक तंत्रिका तंत्र, ये बेटा आपकी ऐच्छिक पेशियों पर कार्य करता है। आपकी ऐच्छिक पेशियों को तक आपके केंद्रीय तंत्रिका तंत्र से ऐच्छिक पेशियां मतलब कंकाली पेशियों तक संदेश को ले जाना और लाने का काम करता है, या आवेग को ले जाना और लाने का काम करता है। वहीं आपका स्वायत्त तंत्रिका तंत्र, ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, आपके केंद्रीय तंत्रिका तंत्र से आवेग को आपकी अनैच्छिक पेशियां मतलब चिकनी और हृदय पेशियों तक आवेग को लाने और ले जाने का काम करता है। और ये स्वायत्त तंत्रिका भी दो तरीके का होता है, अनुकंपी और परानुकंपी, जिसमें अनुकंपी आपका आ, हो गया, क्या बोलते हैं इसको हम, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, ये बेटा इमरजेंसी यानी आपातकालीन अवस्था में काम करता है। वहीं आपका परानुकंपी सामान्य अवस्था में यानी कि पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम, अभी आप नॉर्मली बैठे हो अभी काम कर रहे हैं। ठीक है, इमरजेंसी में आपके साथ जो कुछ भी होता है, एकदम से आंखों का फटा रह जाना, दिल की धड़कन का बढ़ना, श्वसन दर बढ़ जाना, मुंह का सूखना, आपकी पाचन संबंधी जो भी गतिविधियां हैं उनका रुक जाना, पसीना आना, रोंगटे खड़े हो जाना, ये सब बेटा जो भी आपके साथ आपातकालीन अवस्था में हो रहा है इसके लिए जिम्मेदार है आपका अनुकंपी तंत्रिका तंत्र। ठीक है, तो यहाँ तक क्लियर हुआ। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में मस्तिष्क और मेरुरज्जु, परिधीय तंत्रिका तंत्र में स्वायत्त और कायिक तंत्रिका तंत्र, और इस केंद्रीय तंत्रिका तंत्र से बाकी के शरीर के भागों तक जो मैसेज को लाने ले जाने का काम करता है वो आपके ये स्वायत्त और कायिक करते हैं। जो स्वायत्त तंत्रिका तंत्र है बेटा ये आपकी अनैच्छिक पेशियों तक मैसेज को ले जाने का काम करता है, वहां से लाने का काम करता है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में, और कायिक तंत्रिका तंत्र आपकी ऐच्छिक मतलब कंकाली पेशियों तक मैसेज को लाने ले जाने का काम करता है। अब इस मैसेज के लाने ले जाने में दो तरीके की तंत्रिकाएं काम आती हैं। पहली हो गई बेटा आपकी संवेदी तंत्रिकाएं जिनको हम बोलते हैं सेंसरी न्यूरॉन्स, दूसरी हो गई आपकी चालक या प्रेरक तंत्रिकाएं जिनको हम बोलते हैं मोटर न्यूरॉन्स। ठीक है, अब आपके मस्तिष्क से निकलने वाली तंत्रिकाओं को हम कपाली तंत्रिकाएं बोलते हैं जो कि बारह जोड़ी होती हैं। वहीं बेटा आपके मेरुरज्जु से निकलने वाली जो तंत्रिकाएं हैं ये बेटा आपकी मेरु तंत्रिकाएं हो गई जो कि इकतीस जोड़ी होती हैं। ठीक है, अब इनके बारे में हमें बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है, क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था कि कौन सी चालक होती है कौन सी संवेदी। बस आप ये जान लीजिएगा कि मेरु तंत्रिकाएं सारी इकतीस जोड़ी मेरु तंत्रिकाएं जो हैं वो सब मिश्रित हैं। इनकी एक मूल संवेदी है तो इनका एक मूल प्रेरक या चालक। ठीक है, लेकिन आपकी जो मस्तिष्क से निकलने वाली जो कपाली तंत्रिकाएं हैं बेटा ये सारी की सारी आपकी मिश्रित नहीं है, इनमें कुछ चालक हैं, कुछ संवेदी हैं, कुछ मिश्रित हैं। बस यहाँ तक आप इसको छोड़ दीजिए। अब हम बात करेंगे बेटा केंद्रीय तंत्रिका तंत्र की, और केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में भी आपके एनटीए के सिलेबस के हिसाब से हमें केवल मस्तिष्क पढ़ना है, मेरु हमें नहीं पढ़ना है। तो मस्तिष्क की बेटा अगर हम बात करें तो मस्तिष्क या केंद्रीय तंत्रिका तंत्र जो है आपके मस्तिष्क के बाहर आवरण होता है। मस्तिष्क आपका कपाल में अंदर होता है। ये मस्तिष्क के बहुत ही सॉफ्ट सा अंग है जो कि अस्थि के ढांचे कपाल के अंदर स्थित होता है। अब अस्थि के अंदर मस्तिष्क को रखना उतना ही सेफ है जितना सेफ है एक लकड़ी के डब्बे के अंदर आपका फ्रिज रखना, दोनों आपस में टकरा के टूट जाएंगे, है ना। तो इसलिए हम लकड़ी के डब्बे और फ्रिज के बीच में थर्मोकोल की शीट भरते हैं। इसी तरीके से आपके कपाल और मस्तिष्क के बीच में बेटा कुछ आवरण उपस्थित होते हैं जिनको हम मेनिंजेस बोलते हैं, और ये बेटा तीन होते हैं। सबसे बाहर ड्यूरा मेटर, बीच में एरेक्नॉइड मेटर, उसके नीचे सब एरेक्नॉइड स्पेस होता है, और सबसे अंदर होता है आपका पायामेटा। तो बाहर से अंदर की तरफ अगर हम बात करें इन मेनिंजेस की तो डैप, ड्यूरामेटा, एरेक्नॉइड मेटा और पायामेटा। अंदर से बाहर की तरफ अगर हम बात करें तो पैड, पायामेटा, एरेक्नॉइड मेटा और ड्यूरामेटा, जिसमें एरेक्नॉइड मेटर और पायामेटा के बीच में एक स्थान उपस्थित होता है, एक स्पेस उपस्थित होता है, अवकाश उपस्थित होता है, जिसको हम सब एरेक्नॉइड स्पेस बोलते हैं। और इस सब एरेक्नॉइड स्पेस के बीच में या इसी में से एक तरल पदार्थ गुजरता है जिसको हम सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड सीएसएफ बोलते हैं, प्रमस्तिष्क मेरु द्रव्य।
क्लियर है यहाँ तक? अब प्रमस्तिष्क मेरुद्रव या सीएसएफ का काम क्या होता है? तो ये सीएसएफ बेटा बाहर से आए हुए किसी भी झटके को पहले तो अवशोषित कर लेता है। ये सीएसएफ आपके मस्तिष्क में पोषक तत्वों का डिलीवर करना और मस्तिष्क से उत्सर्जी पदार्थों को ले जाने का काम करता है। ये सीएसएफ बेटा आपके मस्तिष्क को एक उत्प्लावक बल या बॉयंसी उत्प्लावकता प्रदान करता है, जिसकी वजह से हमें ये सवा से डेढ़ किलो का जो मस्तिष्क ऊपर उपस्थित है लगभग एक सौ पैंतीस ग्राम का, इसका बेटा हमें वजन समझ में नहीं आता। 135 ग्राम बोलेंगे नहीं, 1350 ग्राम से 1450 ग्राम का जो मस्तिष्क है इसका हमें वजन फील नहीं होता है, क्योंकि सीएसएफ इसके चारों तरफ घूम रहा है और ये इसको ऊपर की तरफ धक्का दे रहा है, उत्प्लावकता प्रदान कर रहा है। ठीक है, अब हम बात करते हैं मस्तिष्क के तीन भाग होते हैं, प्रमस्तिष्क या अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क। अग्र मस्तिष्क जिसको हम बोलते हैं फोर ब्रेन, मध्य मस्तिष्क को हम बोलते हैं मिड ब्रेन और पश्च मस्तिष्क को हम बोलते हैं हाइंड ब्रेन। अब ये जो फोर, मिड और हाइंड ब्रेन है, इनके भी कुछ भाग हैं, जिसमें मिड ब्रेन में आपकी एनसीईआरटी में बहुत ज़्यादा नहीं बताया है। फोर ब्रेन के तीन भाग होते हैं एज पर एनसीईआरटी। एक तो हो गया आपका प्रमस्तिष्क जिसको हम बोलते हैं सेरिब्रम, दूसरा हो गया बेटा यहाँ पर आपका थैलेमस जिसको हम थैलेमस बोलते हैं, तीसरा हो गया आपका हाइपोथैलेमस। ये आपके अग्र मस्तिष्क के तीन भाग हैं। मध्य मस्तिष्क में हम केवल और केवल पढ़ेंगे आपका कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमाइना, और पश्चिम मस्तिष्क में हो गया बेटा आपका पॉन्स, सेरिबेलम जिसको हम अनुमस्तिष्क बोलते हैं, और मेडुला ऑब्लोंगेटा। यहाँ तक क्लियर है? ये आपका वो फ्लो चार्ट रिवाइज हो गया। ठीक है, यहाँ पर एक चीज मैं आपको और बता दूं कि आपका मध्य मस्तिष्क आपके पॉन्स के साथ मिलकर के और आपका थैलेमस, ठीक है, आपका जो मध्य मस्तिष्क है बेटा, ये मध्य मस्तिष्क पॉन्स के साथ मिलकर के और नीचे जो मेडुला ऑब्लोंगेटा है, मध्य मस्तिष्क, पॉन्स और मेडुला ऑब्लोंगेटा, ये तीनों मिलकर के बेटा ब्रेन स्टेम, मस्तिष्क मूल का काम करते हैं। ठीक है, दोबारा से रिवाइज करा रही हूँ, इंपॉर्टेंट है। ब्रेन स्टेम किससे बनता है? तो ब्रेन स्टेम तीन चीजों से मिलकर बनता है आपका मध्य मस्तिष्क, पॉन्स और मेडुला। ठीक है, तीन चीजों से मिलकर के आपका ब्रेन स्टेम बनता है। बढ़ते हैं बेटा मस्तिष्क के अग्र मस्तिष्क की बात करते हैं। अग्र मस्तिष्क की सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अग्र मस्तिष्क में बेटा हमने कहा तीन भाग होते हैं, सेरिब्रम, आपका थैलेमस और हाइपोथैलेमस। जो सेरिब्रम होता है बेटा, ये सेरिब्रम आपके मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है, कुल मस्तिष्क का लगभग 80%। ठीक है, इस सेरिब्रम में बाहर की तरफ बेटा वलकुट और अंदर की तरफ मध्यांश होता है, कॉर्टेक्स और मेडुला। जो कॉर्टेक्स भाग होता है बेटा, सबसे पहले तो इस सेरिब्रम में बहुत सारे ऐसे फोल्ड्स हैं, कुछ दरारें हैं, फिर कुछ उभार हैं, कुछ दरारें हैं, कुछ उभार हैं, ठीक है। और इन्हीं में बेटा एक बहुत गहरी दरार है जो कि इस प्रमस्तिष्क को दो भागों में विभाजित करती है, या दो प्रमस्तिष्क अर्ध गोलार्धों में, सेरिब्रल हेमिस्फीयर्स में डिवाइड करती है, और उसको वो एक लॉन्गिट्यूडनल दरार है, ठीक है, एक अनुदैर्ध्य दरार है। और इन दोनों प्रमस्तिष्क अर्धगोलार्धों को आपस में जोड़ने का काम करता है तंतुओं का एक बैंड, तंतुओं की एक पट्टी जिसको हम बोलते हैं कॉर्पस कैलोसम, वेरी इंपॉर्टेंट। अब ये जो प्रमस्तिष्क अर्धगोलार्ध है, इसके बाहर की तरफ बेटा जो आपका मैटर है वो ग्रे कलर का है, ठीक है। अंदर की तरफ श्वेत द्रव्य है, बाहर धूसर द्रव्य है ग्रे मैटर, अंदर श्वेत द्रव्य है जिसको हम व्हाइट मैटर बोलते हैं। जो धूसर द्रव्य है बाहर की तरफ बेटा, ये धूसर इसलिए है क्योंकि यहाँ पर आपका आ, कोशिका काय उपस्थित है, कोशिका काय के गुच्छे उपस्थित हैं, ठीक है, जिनको हम ग्रुप ऑफ सेल बॉडीज बोल सकते हैं, गैंग्लियंस वगैरह बोल सकते हैं। और आपको पता है कोशिका काय और द्रुमाक्ष में आपके निसल काय हैं, निसल बॉडीज हैं, जिनकी वजह से ग्रे कलर के दिखाई देते हैं। वहीं आपका जो बीच वाला भाग है बेटा, ये व्हाइट कलर का होता है, श्वेत द्रव्य होता है, क्योंकि यहाँ पर आपके माइलिन आच्छादित तंत्रिकाक्ष उपस्थित होते हैं। माइलिन क्योंकि वसा के उत्पन्न है तो ये आपका सफेद दिखाई देता है, ठीक है। अब ये जो बेटा इसका वलकुटीय भाग है, प्रमस्तिष्क का अर्धगोलार्ध का वलकुटीय भाग है, इस वलकुटीय भाग में तीन तरीके के केंद्र पाए जाते हैं। कुछ बिल्कुल संवेदी, कुछ जो प्रेरक या चालक होते हैं, और कुछ ना संवेदी है ना प्रेरक है, वो बेटा मिक्स्ड टाइप के एरियाज होते हैं जिनको हम एसोसिएशन एरियाज बोलते हैं, ठीक है। तो एक हो गए आपके सेंसरी एरियाज, एक हो गए आपके मोटर एरियाज, तीसरे जो ना सेंसरी है ना मोटर है, मिक्स है, इनको हम एसोसिएशन एरियाज बोलते हैं, ठीक है। अब जो सेंसरी एरियाज जो संवेदी हैं, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे मैसेज को लेकर के आया जाता है, ठीक है, मोटर यहाँ से मैसेज को भेजता है। लेकिन जो संवेदी जो आपके हिंदी में मुझे नहीं याद आ रहा है क्या होता है, जो आपके एसोसिएशन एरियाज होते हैं, इन एसोसिएशन एरियाज के तीन काम होते हैं। सबसे पहले तो इन संवेदी और चालक जो भी केंद्र हैं इनके बीच में इंटर एसोसिएशन करवाना, दोनों को आपस में रिलेट कराना। दूसरा बेटा ये आपकी याददाश्त, और तीसरा आपकी कम्युनिकेशन, बात करने का जो तरीका होता है ना, हम अलग अलग माहौल में अलग अलग तरीके से बात करते हो, आपकी कम्युनिकेशन, इन तीनों के लिए बेटा आपके ये एसोसिएशन एरियाज ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इसके अलावा हम बात करते हैं, अगला हो गया आपका थैलेमस। थैलेमस बेटा एक तरीके से रिले सेंटर है। रिले सेंटर मतलब कोई भी संवेदी जो न्यूरॉन है, सेंसरी न्यूरॉन, जो भी आपके मैसेज को बाहर से मस्तिष्क में लेकर आ रहा है वो इसी थैलेमस से होता हुआ जाएगा, और आपके मस्तिष्क से जो भी मैसेज बाहर जा रहा है आपके परिधीय तंत्रिका तंत्र में मोटर न्यूरॉन्स के द्वारा, वो भी यहीं होते हुए जाएगा। तो इसलिए ये रिले सेंटर है, मतलब कोई भी मैसेज आना और जाना यहीं से होकर के गुजरेगा, ठीक है। तीसरा हो गया बेटा आपका हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस बहुत बड़ा मतलब और बहुत इंपॉर्टेंट एक केंद्र है। वैसे तो थैलेमस की ज़मीन को ही हाइपोथैलेमस बोल देते हैं, पर हाइपोथैलेमस बहुत इंपॉर्टेंट है। हाइपोथैलेमस एक तरीके से आपके तंत्रिका तंत्र का भी बहुत इंपॉर्टेंट भाग बनाता है और आपके अंतःस्रावी तंत्र, एंडोक्राइन सिस्टम का भी बहुत इंपॉर्टेंट भाग बनाता है। इसी वजह से हम बेटा इसको आपके तंत्रिका तंत्र और अंतःस्रावी तंत्र के बीच के संयोजक कड़ी के रूप में भी जानते हैं। आपके तंत्रिका तंत्र में अगर हम बात करें बेटा तो आपकी भूख प्यास का केंद्र भी यही है, ठीक है। आपके जो ताप नियमन का केंद्र जो है बॉडी के टेम्परेचर के रेगुलेशन का, वो भी बेटा आपके हाइपोथैलेमस में है। इसके अलावा बेटा इसी हाइपोथैलेमस में कुछ छोटे छोटे केंद्रक होते हैं, न्यूक्लियाई होते हैं, जहां पर हाइपोथैलेमिक हार्मोन्स का निर्माण भी होता है, जिसके बारे में हम अगले अध्याय में पढ़ेंगे, ठीक है। इसके अलावा बेटा आपके मस्तिष्क अर्धगोलार्ध, अर्ध मस्तिष्क या प्रमस्तिष्क अर्धगोलार्ध के जो बीच में श्वेत द्रव्य है, इसी कॉर्पस कैलोसम के आसपास श्वेत द्रव्य में बीचों में पट्टी है ना तंत्रिका तंत्र तंतुओं की, यहीं पे बेटा कॉर्पस कैलोसम के आसपास कुछ छोटे छोटे धूसर केंद्र या धूसर द्रव्य बीच बीच में पाए जाते हैं और ये बेटा मिलकर के लिम्बिक सिस्टम बनाते हैं, जिसमें अमिगडेला, हिप्पोकैम्पस, बेसल गैंग्लियन ये सब आते हैं, ठीक है। ये जो बेटा लिम्बिक सिस्टम होता है ये हाइपोथैलेमस के साथ मिलकर के आपके इमोशंस को कंट्रोल करता है, आपकी भावनाओं को कंट्रोल करता है, आपके व्यवहार को कंट्रोल करता है। इसीलिए बेटा हम लिम्बिक सिस्टम और हाइपोथैलेमस दोनों को मिलाकर के आपका इमोशनल ब्रेन भी बोल देते हैं, आपकी भावनात्मक मस्तिष्क भी हम इन दोनों को मिलाकर के बोल देते हैं, क्योंकि आपके जो भी इमोशंस होते हैं, ठीक है, गुस्सा है, प्यार है, आपका सेक्सुअल बिहेवियर हो गया, आपका आ, अलग से हाइपोथैलेमस का काम क्या है, ताप नियमन, भूख और प्यास। इसके अलावा लिम्बिक सिस्टम के साथ मिलकर के ये आपके ओवरऑल इमोशंस को कंट्रोल करता है, ठीक है। ये हो गया आपका प्रमस्तिष्क या सॉरी अग्र मस्तिष्क, ठीक है। फिर आते हैं हम अपने मध्य मस्तिष्क में। तो मध्य मस्तिष्क में बेटा चार छोटी छोटी ऐसी पालिकाएं होती हैं पीछे की तरफ, जिनको हम लोब्स बोलते हैं, और इन्हीं को मिलाकर के बेटा हम कॉर्पोरा क्वाड्री, क्वाड मतलब चार, क्वाड्री जमाइना बोल देते हैं। इन्हीं में दो सुपीरियर और दो इंफीरियर कॉलिकुलाई होते हैं, जो कि आपके देखने और सुनने के लिए आ, सुनने में भूमिका निभाते हैं, ठीक है। आपके मध्य मस्तिष्क से ही होते हुए एक पतली सी मतलब कैनाल, एक नाल निकलती है जिसको हम सेरिब्रल एक्यूडक्ट बोलते हैं, इसमें से सीएसएफ निकलता है। आते हैं आपके पश्च मस्तिष्क हाइंड ब्रेन में, तो इसके हमने तीन भाग बताए। सबसे पहले पॉन्स। पॉन्स बेटा क्या करता है, आपके मस्तिष्क के अलग अलग भागों को जोड़ने का काम करता है। इसमें से कुछ नर्व ट्रैक्ट्स निकलते हैं, कुछ तंत्रिका तंतु तंतु तंत्रिकाएं निकलते हैं जो कि बेटा आपके मस्तिष्क के अलग अलग भागों को जोड़ने का काम करते हैं। दूसरा आपका सेरिबेलम, अनुमस्तिष्क। अनुमस्तिष्क आपके मस्तिष्क का दूसरा सबसे बड़ा भाग है और इसमें भी वैसे कई सारे फोल्ड्स होते हैं जो आपके अग्र मस्तिष्क में आ, के प्रमस्तिष्क में होते हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा न्यूरॉन्स यहाँ पर आ सकें। और अनुमस्तिष्क बेटा आपके शरीर में जो क्या बोलते हैं समन्वय होता है ना, मतलब कोऑर्डिनेशन बनाने का काम करता है, है ना। जैसे मैं सुई में धागा डाल रही हूँ तो सुई और धागा मुझे इन दोनों को, मतलब सुई में धागा डालना है तो ये ऑर्डर कौन दे रहा है, मेरा प्रमस्तिष्क। लेकिन उस सुई के छोटे से छेद में ही धागा जाए, आगे पीछे ना जाए, तो इन दोनों के हाथ के बीच में जो कोऑर्डिनेशन होगा वो मेरा अनुमस्तिष्क बनाएगा। मैं चल रही हूँ, चलने की कमांड मेरे प्रमस्तिष्क ने दी है, लेकिन मैं सही से चलूँ, मेरे हाथ पैर एक दूसरे के साथ समन्वय बनाते हुए चलें, ये काम मेरा अनुमस्तिष्क यानी कि सेरिबेलम करेगा। तो इसका काम होता है शरीर में बैलेंस और समन्वय बनाए रखना। तीसरा आता है बेटा आपका मेडुला ऑब्लोंगेटा। तो मेडुला ऑब्लोंगेटा में बहुत इंपॉर्टेंट आपके कुछ केंद्र होते हैं, जैसे आपका रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर, श्वसन लय केंद्र जो कि श्वसन की क्रियाओं का नियमन करता है। यहीं पे आपका बेटा पाचन संबंधी केंद्र होता है, जो यहीं पे आपका वमन केंद्र होता है। आपके इसी मेडुला में बेटा आपका कार्डियोवैस्कुलर, आपके हृदय संबंधी जो केंद्र होता है वो भी आपका यहीं होता है, ठीक है। ये हो गया बेटा आपका पूरा मस्तिष्क। लास्ट में फिर से एक बार बता दूं, ब्रेन स्टेम जो होता है वो तीन चीज़ों से मिलकर बनता है, आपका पॉन्स, आपका सॉरी मध्य मस्तिष्क, पॉन्स और मेडुला, तीन चीज़ों से मिलकर आपका ब्रेन स्टेम बनता है। तो इतना था आपका तंत्रिकीय नियंत्रण एवं समन्वय में, हमने 35 मिनट में इसको ख़त्म करने की कोशिश की है। आई होप क्लियर है, मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। This is it. अपना ध्यान रखिएगा, मिलेंगे नए अध्याय के साथ नए podcast में, तब तक के लिए बाय बाय।